प्रदेश सरकार भले ही कृषि को लाभ का धंधा बनाने के लिए कई योजनाएं चला रही है, लेकिन सरकारी अधिकारी और मंडी व्यापारी शासन की योजनाओं को पलीता लगाते हुए किसानों को प्रताड़ित करने से बाज नहीं आ रहे हैं। ऐसा ही एक मामला harda जिले के खिरकिया कृषि उपज मंडी में सामने आया है, जहां एक व्यापारी किसानों का भुगतान किए बिना फरार हो गया, जिसके चलते किसानों ने मंडी में हंगामा करते हुए ताला जड़ दिया। खिरकिया कृषि उपज मंडी में किसानों की उपज क्रय करके भुगतान किए बिना फरार हुए व्यापारी मोनू जैन की धोखाधड़ी से आक्रोशित होकर किसानों ने मंडी में तालाबंदी कर दी। उपज का भुगतान किए जाने को लेकर पूर्व में किसानों ने मंडी प्रशासन को चेतावनी भी दी थी, जिसके बाद किसानों की मांगों को लेकर निराकरण नहीं होने पर किसानों ने आंदोलन प्रारंभ कर दिया। सोमवार को मंडी कार्यालय खुलने के बाद करीब डेढ़ दो बजे किसानों ने एकत्रित होकर मंडी कार्यालय के मुख्य गेट पर ताला जड़ दिया और गेट के सामने ही किसान धरने पर बैठ गए। इस दौरान किसानों द्वारा उनकी उपज का भुगतान मंडी बोर्ड के फंड से किए जाने की मांग की गई। आंदोलन की सूचना लगते ही पुलिस व प्रशासनिक अमला मौके पर पहुंचे। harda से अपर कलेक्टर प्रियंका गोयल ने किसानों को समझाइश देते हुए जल्द भुगतान करने की मांग कही। harda से अंकुश विश्वकर्मा की रिपोर्ट।